C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा आठ के सामाजिक विज्ञान पाठ्यकरम के अंतरगत इतिहास की ध्वनी पाठ्य पुस्तक हमारे अतीत आईए अब सुनते हैं अध्याए आठ शीर्शक है महिलाएं जाती एवं सुधार और अब प्रस्तुत है पाठ 94. अध्याए आठ महिलाएं जाती एवं सुधार आईए अब सुनते हैं पाठ क्या आपने कभी सोचा है कि 200 साल पहले बच्चों की जिन्दगी कैसी रही होगी आजकल मध्य वर्गिये परिवारों की ज्यादतर लड़कियां स्कूल जाती हैं और उन में से बहुत सारी लड़कों के साथ पढ़ती हैं बड़ी होने पर उन में से बहुत सारी लड़कियां कॉलेजों और विश्व विद्यालेयों में जाती हैं और विभिन प्रकार की नौकरियां करती हैं गानुनन शादी के लिए उनका बालिग होना जरूरी है और गानून के अनुसार वे किसी भी जाती वे समुदाय के व्यक्ती से शादी कर सकती हैं. यहां तक कि विधुआएं भी दोबारा शादी कर सकती हैं. पुरुशों की तरह सभी महिलाएं वोट डाल सकती हैं और चुना बेशक सभी महिलाएं इन अधिकारों का उपभोग नहीं कर पाती। हिंदू वो मुसल्मान दोनों धर्मों के पुरुष एक से ज्यादा पत्निया रख सकते थे। इस्ति पर भी महिलाएं के अधिकार बहुत सीमित थे। शिक्षा तक महिलाएं की प्रायह कोई पहुच नहीं थी। देश के बहुत सारे भागों में लोगों का विश्वास था कि अगर आउरत पढ़ी लिखी होगी तो वह जल्दी विध्वा हो जाएगी। इसी प्रिष्ट 94 पर चित्र संख्या एक और इसका शीर्षक है सती। और इस चित्र को बनाया था बाल्थाजर स्थाल्विन ने 1813 में। भारत आने वाले यूरोपिये चित्रकारों द्वारा बनाई गई सती की बहुत सारी तस्वीरों में से यह एक है। सती प्रथा को पूर्वी समाजों की बरवर्ता के सबूत के तौर बर देखा जाता था। प्रिष्ट संख्या 95 आएए अब सुनते हैं पाठ। समाज में सिर्फ स्त्रियों और पुरूशों के बीच ही फर्क नहीं था। ज्यादतर इलाकों में लोग जातियों में भी बटे हुए थे। ब्राह्मन और क्षत्रिये खुद को उची जाती का मानते थे। इसके बाद व्यापार और महाजनी आदी से जुड़ी जातियों जिन्हें प्रायह वैश्य कहा जाता था, कास्थान आता था। फिर काश्थकार, बुनकर वा कुमार जैसे दस्थकार आते थे जिन्हें शूद्र कहा जाता था। इस श्रेणी क्रम की सबसे निचली पाइदान पर ऐसी जातियां थी जो गाउं शहरों को साफ सुथरा रखती थी। या ऐसे काम धंधे करती थी जिन्हें उची जातियों के लोग दूशित कार्य मानते थे, यानि ऐसे काम जिनकी वज़ह से उनकी जाती भरष्ट हो जाती थी। उची जातियां निचले पाइदान पर खड़ी इन जातियों के लोगों को अच्छूत मानती थी। इन लोगों को मंदिरों में प्रवेश करने, सवन जातियों के इस्तेमाल वाले कुओं से पानी निकलने या उंची जातियों के आधिपत्ते वाले घाट तालाबों पर नहाने की छूट नहीं होती थी। उन्हें निम्न दर्जे का मनुश्य माना जाता था। उन्निस्वी और बीस्वी सदी के दौरान इनमें से बहुत सारे काईदे कानून और नजरिये धीरे धीरे बदलते गए। आईए देखें की ऐसा कैसे हुआ। परिवर्तन की दिशा में उठते कदम उन्निस्वी सदी की शुरुआत से ही हमें सामाजी करिवाजों और मुल्ले मान्यताओं से संबंधित बहस, मुबाहिसे और चर्चाओं का स्वरूप बदलता दिखाई देता है। इसकी एक एहम वजह यह थी कि संचार के नए तरीखे विकसित हो रहे थे। पहली बार किताबें, अख़वार, पत्रिकाएं, परचे और पुस्तिकाएं छप रही थी। ये चीजें ना केवल पुराने साधनों के मुकाबले सस्ती थी, बलकि उन पांडूलीपियों के मुकाबले ज्यादा लोगों की पहुँच में भी थी, जिनके बारे में आप कक्षा साथ में पढ़ चुके हैं। लिहाजा, आम लोग भी उन चीजों को पढ़ सकते थे। उन में से बहुत सारे अपनी भाशाओं में लिख सकते थे और अपने विचार व्यक्त कर सकते थे। नए शहरों में तमाम तरह के सामाजिक, राजनेतिक, आर्थिक और धार्मिक मुद्दों पर पुरुशों और कभी-कभी महिलाओं के बीच भी चर्चा होती रहती थी। ये चर्चाएं आम जनता तक पहुँच सकती थी और सामाजिक परिवर्तन के आंदोलनों से जुड़ी होती थी। इस तरह की बहसें अकसर भारतिय सुधारकों और सुधार संगठनों की तरफ से शुरू होती थी। राजा राम मोहन रोय जिनका काल 1772 से 1833 तक का था इसी तरह के एक सुधारक थे। उन्हों ने कलकत्ता में ब्रह्मो सभा के नाम से एक सुधारवादी संगठन बनाया था जिसे बाद में ब्रह्मो समाज के नाम से जाना गया। राम मोहन रोय जैसे लोगों को सुधारक इसी लिए कहा जाता है क्योंकि वे मानते थे कि समाज में परिवर्तन लाना और अन्याय पूर्ण तौर तरीकों से छुटकारा पाना जरूरी है। उनका विचार था कि इस तरह के परिवर्तन लाने के लिए लोगों को इस बात के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए कि वे पुराने व्यवहार को छोड़ कर जीवन का नया धंग अपनाने के लिए तैयार हों। इसी प्रिष्ट 95 पर अंत में नीचे एक बॉक्स और बॉक्स का शीर्षक है गती विधी। गती विधी ये है। क्या आप बता सकते हैं कि जब किताबें, समाचार पत्र और पर्चे आदी छापने की तकनीक नहीं थी, उस समय सामाजिक रीती रिवाजों और व्यवहारों क के बारे में किस तरह चर्चा चलती होगी। प्रिष्ट संख्या 96 प्रिष्ट संख्या 96 में सबसे पहले एक चित्र, चित्र संख्या 2 और ये राजा राम मोहन रॉय का चित्र है। इस चित्र को रेम ब्रॉंट पील द्वारा सन 1839 में बनाया गया था। और अब पाठ राम म मोहन रॉय देश में पश्चिमी शिक्षा का प्रसार करने और महिलाओं के लिए ज्यादा स्वतंतरता व समानता के पक्षधर थे। उन्हों ने इस बारे में लिखा है कि किस तरह महिलाओं को जबरन घरेलू कामों से बांध कर रखा जाता है। उनकी दुनिया घर और रसो विध्वाओं की जिंदगी में बदलाव लाने की कोशिश। राजा राम मोहन रॉय इस बात से काफी दुखी थे कि विध्वा औरतों को अपनी जिंदगी में भारी कश्टों का सामना करना पड़ता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने सती प्रथा के खिल अपने लेखन के जरिये यह सिद्ध करने का प्रयास किया कि प्राचीन ग्रंथों में विध्वाओं को जलाने की अनुमती नहीं दी गई है। जैसा कि आपने अध्याय साथ में पढ़ा है उन्निस्वी सदी के प्रारंभ तक बहुत सारे अंग्रेज अपसर भी भारतिये प फलो सरूप 1829 में सती प्रथा पर पाबंदी लगा दी गई। राम मोहन रोय ने इस अभियान के लिए जो रण नीती अपनाई उसे बाद के सुधारकों ने भी अपनाया। जब भी वे किसी हानीकारक प्रथा को चुनोती देना चाहते थे तो अक्सर प्राचीन धार्मिक से ऐसे श्लोक या वाक्के ढूणने का प्रयास करते थे जो उनकी सोच का समर्थन करते हूं। इसके बाद वे दलील देते थे कि संबंधित वर्तमान रीती रिवाज प्रारंभिक परंपरा के खिलाफ हैं। इसी प्रिष्ठ 96 पर नीचे एक चित्र और चित्र संख्या है त यहां एक चित्र दिया गया है जिसमें लोग कुंडों पर जूल रहे हैं। पार्शों में एक नदी है, संभौता ये कोई मेला होगा। इसके बारे में वर्डन इस प्रकार से है, इस लोक प्रिये तेवहार में भक्त पारंपरिक अनुष्ठानों के तहत अजीब तरह से रहने का अभ्यास करते थे। वे अपनी खाल में कुंडा भेद कर एक जूले पर लटक जाते थे। उन्नीस्वी शताबदी के पूरवार्ध में जब यूरोपिये अफसरों ने भारतिये रीती रिवाजों और अनुष्ठानों को बर-बर कहकर उनकी आलोचना शुरू की, तो इस तिवहार की खास तोर से आलोचना की गई। कुछ परचे किसी खास रिवाज के समर्थक और आलोचकों के बीच बहस के रूप में लिखे गए थे। सती प्रथा के बारे में इसी तरह का एक उदाहरन देखिए। सती समर्थकों की दलील औरतें कुदरती तोर पर कम समझदार, बिना द्रिड संकल्फ वाली, भरोसे के योग्ये नहीं होती हैं। उन में से बहुत सारी खुद ही अपने पती के मृत्यू के बाद उसके साथ जाने की कामना करने लगती हैं। परंतु वे कहीं धधक्ती आग से भाग ना निकलें, इसलिए पहले हम उन्हें चिता की लकणियों में कस कर बाद देते हैं। सती विरोधी दलील इसी बॉक्स में है। आप लोगों ने महिलाओं को अपनी स्वाभावी क्षमता का प्रदर्शन करने का सही मौका ही कब दिया। फिर भला तुम ये कैसे कह सकते हो कि उन्हें समझ नहीं होती। अगर ज्यान और शिक्षा के बाद भी कोई व्यक्ति ना समझ सकता हो या पढ़ाई गई चीजों को ग्रहन ना कर पाए तो हम उसे अक्षम मान सकते हैं। परंतु अगर तुम आवरतों को पढ़ने का मौका ही नहीं दोगे तो तुम उन्हें कम तर कैसे कह सकते हो। इसी प्रिष्ट पर एक बॉक्स और इस बॉक्स में गतिविधी दी गई है। ये समवाद जो हमने अभी अभी पढ़ा, ये समवाद 175 साल से भी ज्यादा पहले के हैं। आपने भी अपने आसपास महिलाओं के महत्व और क्षमताओं के बारे में तरह तरह के तर्क सुने होंगे। उन्हें लिखें, देखें कि तब और अब की दलीलों में क्या फर्क आया है। और इसी बॉक्स के नीचे एक चित्र, चित्र संख्या चार, और ये स्वामी दयानंद सरस्वती का चित्र है। इनके बारे में लिखा हुआ है, दयानंद ने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी। आर्य समाज ने हिंदू धर्म को सुधारने का प्रयास किया था। प्राचीन ग्रंथों का ही हवाला दिया था। अंग्रेज सरकार ने उनका यह सुझाव मान लिया और 1856 में विध्वा विवाह के पक्ष में एक कानून पारित कर दिया। जो विध्वावों के विवाह का विरोध करते थे, उन्होंने विद्या सागर का भी विरोध किया और यहां तक की उनका बहिशकार कर दिया। उन्निस्वी सदी के उत्तरार्ध तक विध्वा विवाह के पक्ष में चलाया जा रहा आंदोलन देश के अन्ने भागों में भी फैल गया था। मदरास प्रेसिडंसी के तेलुगू इराकों में विरेश लिंगम पंतुलू ने विध्वा विवाह के समर्थन में एक संगठन बनाया था। लगभग उसी समय बंबई में युवा बुद्धी जीवियों और सुधारकों ने भी विध्वा विवाह के प्रचार प्रसार का संकल्प लिया। उत्तर में आर्य समाज की स्थापना करने वाले स्वामी दयानंद सरस्वती ने भी विध्वा विवाह का समर्थन किया। तब कि इस नए कानून का विरोध करते रहे। प्रिष्ट संख्या 98 प्रिष्ट संख्या 98 में सबसे पहले एक चित्र पर डालते हैं अपनी नजर चित्र संख्या 5 और इसमें इश्वर चंद्र विद्या सागर का चित्र है। इसी के नीचे चित्र संख्य अच्छे और इसका शीरशक है हिंदू महा विद्याले की छात्राएं। यह चित्र 1875 में बनाया गया था। इसके बारे में लिखा है उन्निस्वी शताब्दी में जब लड़कियों के लिए स्कूल खोले गए तो आम तौर पर माना जाता था कि लड़कियों की पढ़ाई लिखाई से कम सक्त होनी चाहिए। हिंदू महिला विद्याले ऐसे शुरुवाती संस्थानों में से था जहां वही शिक्षा दी जाती थी जो उस समय लड़कों को दी जा रही थी। और अब सुनते हैं पाठ लड़कियां स्कूल जाने लगती हैं। बहुत सारे सुधारकों को लगता था कि महिलाओं की दशा सुधारने के लिए लड़कियों को शिक्षित करना जरूरी है। कलकत्ता में, विद्यासागर और बंबई में बहुत सारे अन्य सुधारकों ने लड़कियों के लिए स्कूल खोले। 19. सदी के मध्धे में जब इस तरह के प्रारंभिक स्कूल खुले तो बहुत सारे लोग उनसे डरते थे लोगों को भय था कि स्कूल वाले लड़कियों को घर से निकाल ले जाएंगे और उन्हें घरेलू कामकाज नहीं करने देंगे स्कूल जाने के लिए लड़कियों को स्थार्वजनिक स्थानों से गुजर कर जाना पड़ता था बहुत सारे लोगों को लगता था कि इससे लड़कियां बिगड़ जाएंगी उनकी मान्यता थी कि लड़कियों को स्थार्वजनिक स्थानों से दूर रहना चाहिए फलो सरूप उन्निस्वी सदी में पढ़ने लिखने वाली ज्यादतर महिलाओं को उनके उदार विचारों वाले पिता या पती की देखरेख में ही घर पर ही पढ़ाया जाता रहा कई महिलाओं ने बिना किसी की मदद लिए खुद ही पढ़ना लिखना सीखा क्या आपको याद है पिछले साल की सामाजीक एवं राजनीतिक जीवन पुस्तक में आपने राश सुन्दरी देवी के बारे में क्या पढ़ा था वे ऐसी महिलाओं में से थी जिन्होंने रात में दिये की टिम्टिमाती लौव में चोरी छिपे ही लिखना पढ़ना सीखा था उन्निस्वी सदी के आखिरी हिस्ते में आर्य समाज द्वारा पंजाब में और ज्योती राव फुले द्वारा महाराश्टर में लड़कियों के लिए स्कूल खोले गए उत्तर भारत के कुलीन मुस्लिम परिवारों की महिलाएं अरभी में कुरान शरीफ पढ़ना सीखने लगी उन्हें घर पर ही पढ़ाने के लिए शिक्षिकाएं रखी जाती थी इस स्थिती को देखते हुए मुम्ताज अली जैसे कुछ सुधारकों ने कुरान शरीफ की आयतों का हवाला दे कर कहा कि महिलाओं को भी शिक्षा का अधिकार मिलना चाहिए 19-ी सदी के आखिर से ही उर्दु में उपन्यासों का सिलसिला शुरू हुआ इन उपन्यासों में महिलाओं को इस बात के लिए प्रोसाहित किया जाता था कि वे धर्म और घरेलु साज संभाल के बारे में पढ़ें महिलाओं के बारे में महिलाएं लिखने लगी 20-वी सदी की शुरुआत से ही बहुत सारी मुसलिम महिलाओं ने महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए अहम भूमी का अदा की जैसे भोपाल की बेगमों ने अलीगर में लड़कियों के लिए प्राथमिक स्कूल खोला बेगम रुकईया सखावत हुसैन भी इस दौर की एक प्रभावशाली महिला थी जिन्होंने कलकत्ता और पटना में मुसलिम लड़कियों के लिए स्कूल खोले वह रूढी वादी विचारों की कटू आलोचक थी और उनका मानना था कि प्रतेक धर्म के धार्मिक नेताओं ने औरतों को निचले दरजे में रखा है प्रिष्ट संख्या 99 पाठ पर जाने से पहले इसी प्रिष्ट पर एक चित्र है चित्र संख्या है साथ और ये चित्र है पंडिता रमाबाई का और अब सुनते हैं पाठ 1880 के दशक तक आते आते भारती महिलाएं विश्व विद्यालेयों में प्रवेश लेने लगी थी इन में से कुछ चिकित्सक और कुछ शिक्षिका बन गई बहुत सारी महिलाएं लिखने लगी और उन्हों ने समाज में महिलाओं की स्थिती पर अपने आलोचनात्मक विचार प्रकाशित किये पुना में घर पर ही रहकर शिक्षा प्राप्त करने वाली ताराबाई शिंदे ने स्त्री पुरुष तुलना नाम से एक किताब प्रकाशित की जिसमें पुरुषों और महिलाओं के बीच मौजूद सामाजिक फरकों की आलोचना की गई थी संस्कृत की महान विद्वान पंडिता रमाबाई का मानना था कि हिंदू धर्म महिलाओं का दमन करता है उन्होंने उची जातियों की हिंदू महिलाओं की दुर्दशा पर एक किताब भी लिखी थी उन्होंने पूना में एक विद्वागरी की स्थापना की जहां ससुराल वालों के हाथों अत्याचार झेल रही महिलाओं को पनाह दी जाती थी वहां महिलाओं को ऐसी चीज़ें सिखाई जाती थी जिनके सहरे वे अपनी रोजी रोटी चला सकें जाहिर है कि इन सब बातों से रूड़िवादी खेमे के लोग काफी आग बबूला हुए उदारन के लिए बहुत सारे हिंदू राष्ट्रवादियों को लगने लगा था कि हिंदू महिलाएं पश्चिमी तौर तरीके अपना रही हैं जिससे हिंदू संस्कृती भरष्ट होगी और पारिवारिक संसकार नश्ट हो जाएंगे रूड़िवादी मुसलमान भी इन बदलाओं के नतीजों को लेकर चिंतित थे जैसा कि आप देख सकते हैं उननिस्वी सदी के आखिर तक खुद महिलाएं भी सुधारों के लिए बढ़ चड़ कर प्रयास करने लगी थी उन्होंने किताबें लिखी, पत्रिकाएं निकाली, स्कूल और प्रशिक्षन केंदर खोले तथा महिलाओं को संगठित किया बीस्वी सदी की शुरुआत से वे महिलाओं को मत अधिकार, बेहतर स्वास्थे सुविधाएं और शिक्षा के अधिकार के बारे में आनून बनवाने के लिए राजनीतिक दबाव समुह बनाने लगी थी उन में से कुछ महिलाओं ने 1920 के दशक के बाद विभिन्द प्रकार के राश्टरवादी और समाजवादी आंदोलनों में हिस्सा लिया बीस्वी शतादी में जवाहर लाल नहरू और सुभाष चंदर बोस जैसे नेताओं ने महिलाओं के लिए और अधिक स्वतनतरता और समानता की मांगों का समर्थन किया राश्ट्रिय नेताओं ने आश्वासन दिया कि स्वतनतरता मिलने पर सभी पुरुषों वा महिलाओं को वोट डालने का अधिकार दे दिया जाएगा परंतु उनका आखवान था कि जब तक स्वतनतरता नहीं मिल जाती तब तक महिलाओं को अंग्रेजी राज विरोधी संगर्ष में ही जोर लगाना चाहिए इसी प्रिष्ट 99 पर अगले प्रिष्ट में जाने से पहले स्रोथ संख्या 2 और ये एक बॉक्स है और इस बॉक्स का शीर्षक है जब आउरत का पती मर जाता है इसमें वर्नन इस प्रकार से है अपनी पुस्तक स्त्री पुरुष तुलना में ताराबाई शिंदे ने लिखा था क्या आउरत को अपनी जिंदगी उतनी ही प्यारी नहीं होती जितनी की तुम्हें तुम्हारी जिंदगी प्यारी है ये तो कुछ ऐसी बात हो गई मानो महिलाएं पुरूशों से बिलकुल अलग चीजों से बनी हो मानो वे धूल या चटानो या जंग लगे लोहे से बनी हो और तुम वे तुम्हारी जिंदगी शुद्ध सोने की बनी हो तुम मुझसे पूछते हो कि मेरा क्या मतलब है मेरा मतलब यह है कि जब औरत का पती मर जाता है तो उसका क्या हश्र होता है नाई आता है और उसके लहराते बाल साफ कर देता है सिर्फ इसलिए कि तुम्हारी आँखों को थंड़क पड़ जाए उसे शादी ब्याह, आवो भगत और उन शुभ आवसरों से बहिश्कृत कर दिया जाता है जहां विवाहित महिलाएं जाती है और भला इन पावंदियों की वज़ह क्या है? क्योंकि उसका पती मर चुका है, वह अभागी है दुर्भाग्य उसके माथे पर खुदा हुआ है उसका चेहरा देखा नहीं जाता, यह अशुभ होता है सबसे पहले एक बॉक्स और बॉक्स का शीरशक है बाल विवाह के विरुद्ध कानून वर्णन इस प्रकार से है महिला संगठनों के विकास तथा इन मुद्धों पर हो रहे लेखन की वजह से सुधारों के पक्ष में आवाज और मजबूत हुई लोग बाल विवाह जैसी स्थापित परंपराओं को चुनौती देने लगे केंद्रिय विधान सभा में बहुत सारे सांसर्थ थे जिन्होंने बाल विवाह पर पाबंदी हेतु कानून बनाने के लिए संगर्श किया 1929 में बाल विवाह निशेध अधिनियम पारित किया गया इस कानून के बारे में वैसी कड़वी बहसें और संगर्श नहीं हुए जैसे पुराने सुधारवादी कानूनों के बारे में हुए थे इस कानून के अनुसार 18 साल से कम उमर के लड़के और 16 साल से कम उमर की लड़की की शादी नहीं की जा सकती बाद में यह उमर बढ़ा कर क्रमर शह 21 साल और 18 साल कर दी गई इसी बॉक्स में एक चित्र है और ये चित्र संख्या आठ है इसका शीरशक है आठ साल की दुलहन चित्र में आप देख सकते हैं एक चोटी बाली का दुलहन की वेश भूशा में और साथ ही उसका पती जो की दिखने में बहुत ही वयस्क एक परिपक्व पुरुष लग रहा है इसके बारे में वर्डन इस प्रकार से है यह बीस्वी शताबदी की शुरुवात में एक बाल वधु का चित्र है आपको पता है कि आज भी हमारे देश में बीस प्रतिशत से ज्यादा लड़कियों की शादी अठारह साल से पहले ही हो जाती है और अब सुनते हैं पार्ट जाती और समाज सुधार हमने अभी जिन समाज सुधारकों का जिकर किया है उनमें से कई जाती गएर बराबरी के भी विरोधी थे राम मोहन रॉय ने जाती विवस्था की आलोचना करने वाले एक पुराने बाउध ग्रंथ का अनुवाद किया प्राथना समाज भक्ती परंपरा का समर्थक था जिसमें सभी जातियों की आध्यात्मिक समानता पर जोर दिया गया था जाती उन्मूलन के लिए काम करने के लिए बंबई में 1840 में परम हंस मंडली का गठन किया गया इन सुधारकों और सुधार संगठनों के सदस्यों में से बहुत सारे उची जातियों के लोग थे गुप्त बैठकों में ये सुधारक भोजन और स्पर्ष जैसे मामलों में जातियों काइदे कानूनों का उलंगन करते थे जिससे अपने जीवन में भी जातियों पूर्वाग्रहों और बंधनों से निजात पा सके ऐसे कई लोग थे जो जाती आधारित समाज विवस्था में होने वाले अन्याय के विरुद्ध थे 19. सदी में इसाई प्रचारक आदिवासी समुदायों और निचली जातियों के बच्चों के लिए स्कूल खोलने लगे थे इस प्रकार इन बच्चों को बदलती दुनिया में अपना रास्ता ढूणने के नए साधन मिलने लगे थे उसी समय बहुत सारे गरीब लोग शहरों में निकल रही नई नौकरियों की तलाश में गाउँ छोड़ कर भी जा रहे थे नए कारखानों और नगरपाली गाउं में नई नौकरियां निकल रही थी अध्याय छे में आप शहरों के विस्तार के बारे में पढ़ चुके हैं प्रिष्ट संख्या 101 इसमें सबसे पहले एक चित्र, चित्र संख्या 9 और इसका शीर्षक है एक कुली जहाज उननिस्वी शताब्दी में यह चित्र बनाया गया इसके बारे में लिखा है जान एलन नामक एक कुली जहाज के द्वारा भारतिये मजदूरों को मौरिशियस ले जाया जाता था जहां उन्हें तरह तरह के कठोर काम करने पड़ते थे इन में से ज्यादतर मजदूर निचली जातियों के होते थे और अब सुनते हैं पाठ कल्पना कीजिये कि इससे मजदूरों की कितनी मांग पैदा होई होगी शहरों में नालियां बनाई जानी थी सडकें बिचनी थी इमारतों का निर्मान होना था और शहरों को साफ किया जाना था इसके लिए कुलियों, खुदाई करने वालों, बोजह ढोने वालों, इंट बनाने वालों, नालियां साफ करने वालों, सफाई कर्मियों, पालकी ढोने वालों, रिक्षा खीचने वालों की जरुरत थी यह श्रम कहां से आया? इन कामों को संभालने के लिए गाओं और छोटे कस्वों के गरीब शहरों की तरफ जाने लगे जहां मजदूरी की मांग पैदा हो रही थी शहर जाने वालों में से बहुत सारे निम्न जातियों के लोग थे कुछ लोग असम, मौरिशियस, ट्रिनिदाद और इंडोनेशिया आदी स्थानों में बागानों में काम करने भी चले गए नए स्थानों पर काम अक्सर बहुत कठोर था परन्तु घरीबों, निचली जातियों के लोगों को यह गाओं में सवन जम्बिनदारों द्वारा उनके जीवन पर दमनकारी कबजे और दैनिक अपमान से छूट निकलने का एक अच्छा मौका था इसी प्रिष्ट 101 पर नीचे एक बॉक्स और बॉक्स का शीरशक है जूते कौन बना सकता है चम्डे का काम करने वालों को परमपरागत रूप से नीची नजर से देखा जाता है क्योंकि वे मृत पशूओं का चम्डा निकालते हैं जिन्हें गंदा वदूशित माना जाता है पहले विश्व युद्ध के दौरान सेना के लिए जूतों की जबरदस्त मांग पैदा हो गई थी परंतु चम्डे के कामों के प्रती जाती पूर्वाग्रहों की वजह से केवल परमपरागत चम्डा कामगार और मोची ही जूते तयार कर सकते थे लिहाज़ा वे ज्यादा कीमत की मांग करने लगे और उन्हें काफी लाव हुआ इसी बॉक्स में एक चित्र और यह चित्र संख्या है दस और इसमें जूते बनाते मदिगा समुदाए के लोगों को दिखाया गया है यह उन्निस्वी शताब्दी में आंधर प्रदेश का चित्र है मौजूदा आंधर प्रदेश में मदिगा एक महत्वपूर्ण अच्छूत जाती रही है वे पशूओं के शवों को साफ करने, चमडा तयार करने और चपल जूतियां सीने में माहिर थे अब पाठ इसके अलावा दूसरी तरह की नौकरियां भी सामने आ रही थी उदाहरन के लिए सेना में भी लोगों की जरूरत पढ़ गई थी अच्छूत माने जाने वाले महार समुदाय के बहुत सारे लोगों को महार रेजिमेंट में नौकरी मिल गई दलित आंदोलन के नेता बी आर अंबेड कर के पिता एक सैनिक स्कूल में ही पढ़ाते थे प्रिष्ट संख्या 102 इसी प्रिष्ट पर सबसे पहले दो बॉक्स पहला बॉक्स उसका शीर्षक है कक्षा में जगह नहीं बंबई प्रेजिडेंसी में 1829 में भी अच्छूतों को सरकारी स्कूलों में घुसने नहीं दिया जाता था जब उन्होंने इस अधिकार के लिए सकती से आवाज उठाई तो उन्हें कक्षा के बाहर बरामदे में बैठ कर सबक सुनने की इजाज़त दे दी गई ताकि वे कमरे को दूशित ना कर सकें जहां उची जाती के लड़कों को पढ़ाया जाता था इसी बॉक्स के बगल में एक चित्र और यह चित्र संख्या 11 है और इसका शीरशक है गुजरात के दुबला समुदाय के लोग बाजार के लिए आम ढ़ोकर ले जा रहे हैं तमाम छोटे बड़े काम करते थे दूसरा बॉक्स गती विधी एक कलपना कीजिए कि आप स्कूल के बरामदे में बैठ कर कक्षा में पढ़ाये जा रहे सबक को सुन रहे हैं तब आपके दिमाग में किस तरह के सवाल पैदा होंगे दो, कुछ लोगों को लगता था कि अच्छूतों को शिक्षा से पूरी तरह वंचित रखने के मुकाबले यह स्थिती फिर भी बहतर थी क्या आप इस राए से सहमत हैं? और अब सुनते हैं पार्ट समानता और न्याए की मांग उन्निस्वी सदी के दूसरे हिस्से तक गैर ब्राह्मन जातियों के भीतर से भी लोग जातिये भेदभाव के खिलाफ आवाज उठाने लगे थे उन्होंने सामाजिक समानता और न्याए की मांग करते हुए आंदोलन शुरू कर दिये थे मध्य भारत में सतनामी आंदोलन की शुरूआत घासी दासने की जिन्होंने चमडे का काम करने वालों को संगठित किया और उनकी सामाजिक स्थिती में सुधार के लिए आंदोलन छेड़ दिया पूर्वी बंगाल में हरिदास ठाकूर के मत्वा पंथ ने चांडाल काश्तकारों के बीच काम किया हरिदास ने जाती विवस्था को सही ठहराने वाले ब्राह्मन वादी ग्रंथों पर सवाल उठाया जिसे आज केरल कहा जाता है वहां एज़ावा जाती के श्री नारायन गुरु ने अपने लोगों के बीच एकता का आदर्श रखा उन्होंने जातीगत भिन्नता के आधार पर लोगों के बीच भेद भाव करने का विरोध किया उनके अनुसार सारी मानवता की एक ही जाती है उनका एक महत्वपून कथन था ओरु जाती ओरु मतम ओरु दैवम मनुश्यानू यानि मानवता की एक जाती एक धर्म और एक ही इश्वर है इन सभी पंथों की स्थापना ऐसे लोगों ने की थी जो गएर ब्राहमन जातियों में से थे और उनके बीच ही काम करते थे उन्हों ने उन आदतों और तौर तरीकों को बदलने का प्रयास किया जो प्रभुत्यो शाली जातियों का अपमान करने के लिए उकसाती थी उन्होंने अधीनस्थ जातियों में स्वाभिमान का भाव पैदा करने का प्रयास किया प्रिष्ट संख्या एक सो तीन इस प्रिष्ट पर सबसे पहले एक चित्र चित्र संख्या तेरह और ये जोती राव फुले जो प्रसिध समाज सुधारक थे उनका चित्र है अब सुनते हैं पाठ गुलाम गिरी निम्द जाती नेताओं में जोती राव फुले सबसे मुखर नेताओं में से थे 1827 में जन्में जोती राव फुले ने इसाई प्रचारकों द्वारा खोले गए स्कूलों में शिक्षा पाई थी बड़े होने पर उन्हों ने जाती आधारित समाज में फैले अन्याई के बारे में अपने विचार व्यक्त किये उन्हों ने ब्राहमनों के इस दावे पर खुल कर हमला बोला कि आरे होने के कारण वे औरों से श्रेष्ठ हैं फुले का तर्क था कि आर्य विदेशी थे जो उप महाद्वीप के बाहर से आये थे और उन्होंने इस मिट्टी के असली वारिसों आर्यों के आने से पहले यहां रह रहे मूल निवासियों को हरा कर उन्हें गुलाम बना लिया था जब आर्यों ने अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया तो वे पराजित जनता को नीच निम्न जाती वाला मानने लगे फुले के अनुसार उंची जातियों का उनकी जमीन और सत्ता पर कोई अधिकार नहीं है यह धर्ती यहां के देशी लोगों की कथित निम्न जाती के लोगों की है फुले ने दावा किया कि आर्यों के शासन से पहले यहां स्वर्ण युग था तब युद्धा किसान जमीन जोदते थे और मराठा दिहात पर न्याए संगत और निश्पक्ष तरीके से शासन करते थे उन्होंने सुझाव दिया कि शुद्रों यानि श्रमिक जातियां और अती शुद्रों यानि अच्छूत को जातिय भेद भाव खत्म करने के लिए संगठित होना चाहिए फुले द्वारा स्थापित किये गए सत्य शोधक समाज नामक संगठन ने जातिय समानता के समर्थन में मुहिम चलाई 1873 में फुले ने गुलामगीरी यानि गुलामी नामक एक किताब लिखी इससे लगभग 10 साल पहले अमेरीकी ग्रिह युद्ध हो चुका था जिसके फलसुरूप अमेरीका में दास प्रथाख खत्म कर दी गई थी फुले ने अपनी पुस्तक उन सभी अमरीकियों को समर्पित की जिन्होंने गुलामों को मुक्ति दिलाने के लिए संगर्श किया था इसी प्रिष्ट 103 पर एक बॉक्स और उस बॉक्स का शीर्शक है मैं यहाँ और तुम वहाँ स्रोत संख्या 3 यहाँ इस प्रकार लिखा है फुले उच्च जाती नेताओं के उपनिवेश्वाद विरोधी राष्ट्रवाद के भी आलोचक थे उन्होंने लिखा था ब्राहमणों ने अपने धर्म की वह तलवार छिपा ली है जिसने लोगों की संपन्नता का गला काट दिया है और अब वे देश के महान देशभक्त बने घूम रहे हैं वे हमारे शुद्र, मुस्लिम और पार्सी नवजवानों को ये सलाह देते हैं कि अगर हम उच नीच के बारे में अपना सारा लड़ाई जगड़ा बंद करके एक जुट नहीं होंगे तो हमारा देश कभी उन्नती नहीं कर पाएगा यह एकता उन्हीं के फाइदे में है क्योंकि इसके बाद दोबारा यही स्थिती पैदा हो जाएगी मैं यहाँ और तुम वहाँ जोती राव फुले काश्टकार की चाबूक शितकाच्या आसूड इसी प्रिष्ट पर एक और छोटा बॉक्स और उसका शीर्षक है गतिविधी श्रोत तीन को ध्यान से पढ़ो मैं यहाँ और तुम वहाँ से जोती राव फुले का क्या आशे था प्रिष्ट संख्या एक सो चार सुनते हैं पाठ इस तरह उन्होंने भारत की निम्न जातियों और अमरीका के काले गुलामों की दुर्दशा को एक दूसरे से जोड़ दिया जैसा कि इस उदारन से पता चलता है कि फुले ने जाती ब्यवस्था की अपनी आलोचना को सभी प्रकार की गयर बराबरी से जोड़ दिया था इसी प्रिष्ट पर सबसे उपर एक बॉक्स भी है बॉक्स का शीर्षक है हम भी इनसान है श्रोत संख्याचार 1927 में अंबिटकर ने कहा था अब हम सिर्फ ये साबित करने के लिए तालाब पर जाना चाहते हैं कि आउरों की तरह हम भी इनसान है हिंदू समाज का दो मुख्य सिध्धान्तों समानता और जाती वाद की समाप्ती पर पुनर गठन किया जाना चाहिए पाठ में चलने से पहले इस समय हम देख सकते हैं इसी प्रिष्ट पर नीचे एक चित्र है और ये चित्र संख्या 14 है इसमें मदुरे मंदिर का प्रवेश द्वार है इस चित्र को टॉमस डैनियल द्वारा सन 1792 में बनाये गया था इसका छोटा सा वर्णन है नीचे मंदिर प्रवेश आंदोलन से पहले अच्छूतों को इस तरह के प्रवेश द्वारों के आसपास भी फटकने नहीं दिया जाता था अब आईए सुनते हैं पाठ मंदिरों में कौन जा सकता था अमबीड कर एक महार परिवार में पैदा हुए थे बच्पन में उन्हों ने इस बात को बहुत नजदीक से देखा था कि रोजाना की जिंदगी में जातिय भेदभाव और पूर अग्रह क्या होता है स्कूल में उन्हें कक्षा के बाहर जमीन पर बैठना पड़ता था उन्हें सवन बच्चों द्वारा इस्तेमाल किये जाने वाले नलकों से पानी पीने की इजाज़त नहीं थी स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्हें उच्च अध्यायन के लिए अमेरिका जाने हेतु फैलोशिप मिल गई थी 1919 में भारत लोटने पर उन्होंने समकालीन समाज में उच्च जातिय सत्ता सनरजना पर काफी लिखा सन 1927 में अम्बेटकर ने मंदिर प्रवेश आंदोलन शुरू किया जिसमें महार जाती के लोगों ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया ब्राहमण पुजारी इस बात पर बहुत आग बवूला हुए कि दलित भी मंदिर के जलाशे का पानी इस्तिमाल कर रहे हैं 1927 से 1935 के बीच अम्बेटकर ने मंदिरों में प्रवेश के लिए ऐसे तीन आंदोलन चलाएं वह पूरे देश को दिखाना चाहते थे कि समाज में जातिये पूर्वाग्रहों की जकर कितनी मजबूत है प्रिष्ट संख्या 105 में सबसे पहले एक चित्र, चित्र संख्या 15 और ये E.B. रामा स्वामी नायकर का चित्र है अब आएए सुनते हैं पाठ गैर ब्राह्मन आंदोलन 20. सदी के आरंभ में गैर ब्राह्मन आंदोलन शुरू हुआ यह प्रयास उन गैर ब्राह्मन जातियों का था जिन्हें शिक्षा, धन और प्रभाव हासिल हो चुका था उनका तर्क था कि ब्राह्मन तो उत्तर से आए उन आर्य आकर्मन कारियों के वनशज हैं जिन्होंने यहां के मूल निवासियों या देशी द्रविड नसलों को हरा कर दक्षिनी भूभाग पर विजय हासिल की थी उन्होंने सत्ता पर ब्राह्मन वादी दावे को भी चुनोती दी पेरियार के नाम से प्रसिध इवी रामा स्वामी नायकर एक मध्य वर्गिये परिवार में पले बढ़े थे अपने प्रारंभिक जीवन में वे सन्यासी थे और उन्होंने संस्कृत शास्त्रों का गंभीरता से अध्यायन किया था बाद में वे कॉंग्रेस के सदस्से बने परंतु तब उन्होंने राष्टर वादियों द्वारा आयोजित की गई एक दावत में देखा कि वहां बैठने के लिए जातियों के हिसाब से अलग-अलग इंतिजाम किया हुआ है तो उन्होंने हताश होकर पाटी छोड़ दी इस दावत में निम्न जातियों और उच्च जातियों के लिए अलग-अलग बैठने का इंतिजाम किया गया था पेरियार की समझ में आ चुका था कि अच्छूतों को अपने स्वाभिमान के लिए खुद लड़ना होगा इस बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने स्वाभिमान आंदोलन शुरू किया उनका कहना था कि मूल, तमिल और द्रविड संस्कृती के असली वहक अच्छूती हैं जिन्हें ब्राह्मनों ने अपने अधीन कर लिया है उनका मानना था कि सभी धार्मिक नेता और मुखिया सामाजिक विभाजनों और असमानता को ईश्वर प्रदत्त मानते हैं इसलिए सामाजिक समानता के लिए सभी धर्मों से अच्छूतों को खुद मुक्ती पानी होगी पेरियार हिंदू वेद पुराणों के कट्टर आलोचक थे खास्तोर से मनुद्वारा रचित सहिता, भगवत गीता और रामायन के वे कट्टू आलोचक थे उनका कहना था कि ब्राहमनों ने निचली जातियों पर अपनी सत्ता तथा महिलाओं पर पुरुषों का प्रभुत्व अस्थापित करने के लिए इन पुस्तकों का सहारा लिया है ये दलीलें लोगों को सहज रास नहीं आई निम्न जातिये नेताओं के भाषणों, विचारपूर्ण लेखन और आंदोलनों से उच जातिये राष्ट्रवादी नेताओं के बीच कुछ आत्म मन्थन और आत्मालोचना की प्रक्रिया शुरू हुई परंतु रूढिवादी हिंदू समाज ने भी उत्तर में सनातन धर्म सभाओं तथा भारत धर्म महा मंडल और बंगाल में ब्राहमन सभा जैसे संगठनों के जरिये इन रुजहानों का सक्ती से विरोध किया इन संगठनों का मकसद यही था कि हिंदू धर्म में जातिय उँच नीच को जो महत्व दिया जाता है उस पर कोई आच ना आए वे साबित करना चाहते थे कि इस बात को धार्मिक ग्रंथों में भी मान्यता मिली हुई है आपनिवेशिक काल के बाद भी जाती के सवाल पर बहस और संगर्ष चलते रहे और ये आज भी जारी है प्रिश्ट संख्या 105 पर दो बॉक्स अज सबसे पहले देखते हैं इसका पहला बॉक्स और इसका शीर्शक है महिलाओं के बारे में पेरियार पेरियार ने लिखा था तारा मुकुर्तम जैसे शब्दों के आगमन के बाद हमारी महिलाएं अपने पतियों के हाथों की कटफुतली बन गई थी हमें ऐसे पिताओं के संरक्षन में जीना पड़ा जो अपनी बेटियों को सलाह देते थे कि उन्हें पतियों को उपहार में दिया जा चुका है और अब वोए अपने पती के घर का हिस्सा है यह संस्कृत के साथ हमारी घनिष्टता का परिनाम है पेरियार द्वारा रचित पेरियार चिंतनाईकल से उध्रित गतिविधी आज भी जाती इतना विवादास्पद मुद्दा क्यों बनी हुई है अपनिवेशिक काल में जाती के विरुद्ध सबसे महतोपूर्ण आंदोलन कौन सा था प्रिश्ट संख्या 106 सुधारों के लिए गठित होना सबसे पहले एक चित्र चित्र संख्या 16 ये केशव चंदरसेन का चित्र है जो ब्रह्म समाज के मुख्य नेताओं में से एक थे एक चित्र और है चित्र संख्या 17 यह हैंडरी डेरोजियो का चित्र है एक चित्र और चित्र संख्या 18 यह स्वामी विवेकानद का चित्र है और एक चित्र और चित्र संख्या 19 ये सैयद अहमद खां का चित्र है। अब आईए सुनते हैं प्रिश्ट संख्या 106 का पाथ। ब्रम्हो समाज की स्थापना 1830 में की गई थी। ये संस्था सभी प्रकार की मूर्ती पूजा और बली के विरुद्ध थी और इसके अनुयाई उपनिशदों में विश्वास रखते थे। इसके सदस्यों को अन्य धार्मिक प्रथाओं या परंपराओं की आलोचना करने का अधिकार नहीं था। ब्रह्मो समाज ने विभिन धर्मों के आदर्शों खास्तोर से हिंदुत्व और इसाई धर्म के विचारों की आलोचनात्मक व्याख्या करते हुए उनके नाकारात्मक और सकारात्मक पहलुआँ पर प्रकाश डाला। डेरोजियो एवं यंग बंगाल हमने इनके चितर के बारे में सुन लिया है अब आईए सुनते हैं इनके बारे में। अठारा सो बीस के दशक में हैंरी लुई विवियन डेरोजियो हिंदू कॉलेज कलकत्ता में अध्यापक थे। उन्होंने अपने विद्यार्थियों को आमूल परिवर्तनकारी विचारों से आउगत कराया और उन्हें तमाम तरह की सत्ता पर सवाल खड़ा करने के लिए प्रोसाहित किया। उनके द्वारा शुरू की गई यंग बंगाल मूव्मेंट में उनके विद्यार्थियों ने परंपराओं और रीती रिवाजों पर उंगली उठाई। महिलाओं के लिए शिक्षा की मांग की और सोच वब अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए अभियान चलाया। रामक्रिशन मिशन और विवेकानन्द स्वामी विवेकानन्द के चित्र के बारे आप सुन चुके हैं जो इसी प्रिष्ट पर दिया हुआ है अब आएए सुनते हैं वर्णन। रामक्रिशन मिशन का नाम स्वामी विवेकानन्द के गुरू रामक्रिशन परमहंस के नाम पर रखा गया था। यह मिशन समाज सेवा और निस्वार्थ श्रम के जरिये मुक्ती के लक्षे पर जोर देता था। स्वामी विवेकानन्द जिनका काल 1863 से 1902 तक रहा, उनका मूल नाम नरेंदर नाथ दत्त था। उन्होंने श्री रामक्रिशन की सरल शिक्षाओं को अपने प्रतिवहाशाली संतुरित आधूनिक विचारधारा से जोड कर संपून विश्व में प्रसारित किया। 1893 में शिकागो में विश्व धर्म संसद में उन्हें सुनने के बाद न्यूयोर्क हेरोल्ड ने विवरनर दिया कि ऐसे विद्वान राष्ट्र में धर्म प्रचारकों को भेजना कितना मूर्खता पूर्ण है। वास्तों में स्वामी विवेकानंद आधुनिक समय के पहले भारतिये थे जिन्होंने विश्व ब्यापी स्तर पर वेदांत दर्शन के आध्यात्मिक गवरों को पुनरस्थापित किया। लेकिन उनका उद्देश्य केवल धर्म की व्याख्या करना नहीं था। अपने देश्वासियों की निर्धनता और दुर्दशा से उन्हें अतिशय दुखु हुआ। उनका यह द्रिढ विश्वास था कि कोई भी सुधार तभी सफल हो सकता है जब जन्समूह की दशा उन्नत हो। अतह भारत के लोगों को उन्होंने रसोई घर के धर्म की संकीन चार दिवारी से बाहर निकलने और राष्टर की सेवा में एक जुट होने का आहवान किया। इस आहवान द्वारा भारती राष्टरवाद की प्रारंभिक अवस्था में उन्होंने असाध्रन योगदान दिया। किन्तु राष्टरवाद के बारे में उनका भाव संकीन नहीं था। उन्हें यह विश्वास था कि मानो जाती को जीन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। उन पर तभी काबू पाया जा सकता है जब विश्व के सभी राष्टर एक समान धरातल पर एक साथ आएं। अतह एक सामान ने आध्यात्मिक विरासत के आधार पर उन्होंने युवाओं को एक होने का उपदेश दिया। इस उद्वोधन में वह वास्तों में नई विचारधारा के प्रतीक और भविश्य के लिए एक महान शक्ती का श्रोत बन गए। प्राथना समाज 1860 में बंबई में स्थापित प्राथना समाज ने जातिये बंधनों को खत्म करने और बाल विवाह के उन्मूलन के लिए प्रयास किया। प्राथना समाज ने महिलाओं की शिक्षा को प्रोजसाहित किया और विध्वा विवाह पर लगी पाबंदी के खिलाफ आवाज उठाई। उसकी धार्मिक बैठकों में हिंदू, बाउध और इसाई ग्रंथों पर विचार विमर्ष किया जाता था। वेद समाज मदरास जो आज का चिन नहीं है में 1864 में वेद समाज की स्थाफना हुई। वेद समाज ब्रह्मो समाज से प्रेरित था। वेद समाज ने जातिये भेदभाव को समाप्त करने और विध्वा विवाह तथा महिला शिक्षा को प्रोजसाहित करने के लिए काम एक ईश्वर के अस्तित्तों में विश्वास रखते थे। उन्होंने रूढ़ी वादी हिंदुत्व के अंध विश्वासों और अनुष्ठानों की सख्त निंदा की। सेद अहमद खाद्वारा 1875 में अलिगढ़ में खोले गए मुहमधन एंगलो ओरियंटल कॉलेज को ही बाद में अलिगढ़ मुसलिम विश्व विद्याले के नाम से जाना गया। यहां मुसल्मानों को पश्चिमी विज्ञान के साथ साथ विभिन्न विशयों में आधुनिक शिक्षाद दी जाती थी। अलिगढ़ आंदोलन का शेक्षनिक सुधारों में गहरा प्रभाव रहा है। प्रिष्ट संख्या 107 में सबसे पहरे एक चित्र, यह चित्र संख्या 20 है और इसमें खालसा कॉलेज अमरिज सर का चित्र दिया हुआ है। 1892 में सिक्ष सभा आंदोलन के नेताओं द्वारा इसे स्थापित किया गया। सुनते हैं इस बॉक्स का वर्णन। सिह सभा आंदोलन सिक्षों के सुधारवादी संगठन के रूप में सिह सभाओं की स्थापना 1873 में अमरिज सर से शुरू हुई थी। बाद में 1889 में लहौर में भी सिह सभा का गठन किया गया। इन सभाओं ने सिख धर्म को अंदविश्वासों, जातिये भेदभाओं और ऐसे आचरण जिसे वे गहर सिख समझती थी से मुक्त कराने का प्रयास किया। उन्होंने सिखों को शिक्षा के लिए प्रोसाहित किया, जिसमें अक्सर आधुनिक ग्यान के साथ साथ सिख धर्म के सिध्धान्तों को भी पढ़ाया जाता था। एक बॉक्स और और इस बॉक्स का शीर्षक है अन्यत्र। इसका उप्षीर्षक है काले घुलाम और गोरे बागान मालिक। आप यह जान चुके हैं कि जोती राव फुले ने अपनी पुस्तक घुलाम गिरी में जातिय उत्पीडन और अमरिका में प्रचलित दास प्रथा के बीज किस तरह संबंध स्थापित किया था। क्या आप जानते हैं कि दास्ता की यह प्रथा क्या थी। सत्रहुई शताबदी में जब यूरोपिये खोजी, यात्री और ब्यापारी पहली बार अफरीका पहुँचे तो उन्होंने घुलामों का ब्यापार शुरू कर दिया। वे अफरीका के काले लोगों को पकड़ कर ले जाते थे और वहां के गोरे बागान मालिकों को बेच देते थे। उन्हें कापास और अन्य बागानों में काम करना पड़ता था जो ज्यादा तर दक्षिनी संयुक्त राज अमेरिका में स्थित थे बागानों में ये गुलाम पव फटने से लेकर देर रात तक काम करते थे सही ढंग से काम ना करने के नाम पर मालिक उन्हें सजा देते थे, कोडों से पीटते थे और तरह तरह की यातनाएं देते थे श्वेत और अश्वेत सभी तरह के बहुत सारे लोगों ने संगठित रूप से इस दास प्रथा का विरोध किया इसी क्रम में उन्होंने 1776 की अमेरिकी क्रांती की भावनाओं का हवाला देते हुए आहवान किया अमरीका वासियो अपने घोषणा पत्र को देखो क्या तुम्हें अपनी भाषा भी समझ में नहीं आती गैटिस्बर्ग में दिये गए अपने अत्यंत भाव प्रवन भाषण में अबरहाम लिंकन ने कहा था कि जिन्होंने दास प्रथा के खिलाफ संगर्ष किया है वे लोक तंत्र के पत्थ प्रदर्शक हैं उन्होंने लोगों से आहवान किया कि वे नसली समानता के लिए कदम उठाएं ताकि धर्ती से जनता की जनता के द्वारा जनता के लिए सरकार का नाश ना हो इसी प्रिष्ट पर सबसे नीचे चित्र संख्या 21 और यहां गुलामों की बिक्री का चित्र दिखाया गया है जो दक्षिनी कैरोलीना अमेरिका का है यह चित्र 1856 में बनाया गया यहां संभावित खरीदार निलामी में अफरीका से लाए गए गुलामों की जाच परताल कर रहे हैं आप चित्र में देख सकते हैं प्रिष्ट संख्या 108 सबसे पहला बॉक्स आईए कलपना करें मान लीजिए कि आप रुकईया हुसैन द्वारा स्थापित किये गए एक स्कूल में पढ़ाते हैं आपकी कक्षा में 20 लड़कियां हैं अपनी कलपना के आधार पर इस स्कूल में किसी एक दिन हुई चर्चाओं का एक विवरण लिखिये फिर से याद करें एक नीचे कुछ नाम दिये गए हैं और प्रश्ण है इन लोगों ने किन सामाजिक विचारों का समर्थन और प्रसार किया सबसे पहला नाम राम मोहन रॉय उसके बाद दयानंद सरस्वती फिर वीरेश लिंगम पंतुलू जोती राव फुले पंडिता रमाबाई पेरियार मुमताज अली और इश्वर चंद्र विद्या सागर दो इन में से सही या गलत बताएं क जब अंग्रेजों ने बंगाल पर कब्जा किया तो उन्होंने विवाह, गोद लेने, संपत्ती उत्तराधिकार आदी के बारे में नए कानून बना दिये सही या गलत क समाज सुधारकों को सामाजिक तौर तरीकों में सुधार के लिए प्राचीन ग्रंथों से दूर रहना पड़ता था सही या गलत ग सुधारकों को देश के सभी लोगों का पूरा समर्थन मिलता था सही या गलत ग बाल विवाह निशेध अधिनियम 1829 में पारित किया गया था आईए विचार करें तीन प्राचीन ग्रंथों के ग्यान से सुधारकों को नए कानून बनवाने में किस तरह मदद मिली चार लड़कियों को स्कूल न भेजने के पीछे लोगों के पास कौन कौन से कारण होते थे पांच इसाई प्रचारकों की बहुत सारे लोग क्यों आलोचना करते थे क्या कुछ लोगों ने उनका समर्थन भी किया होगा यदि हाँ तो किस कारण छे अंग्रेजों के काल में ऐसे लोगों के लिए कौन से नए आउसर पैदा हुए जो निम्न मानी जाने वाली जातियों से संबंधित थे साथ जोती राओ और अन्ने सुधारकों ने समाज में जातिय असामानताओं की आलोचनाओं को किस तरह सही ठहराया आठवा प्रश्न फुले ने अपनी पुस्तक गुलामगीरी को गुलामों की आजादी के लिए चल रहे अमेरिकी आंदोलन को समर्पित क्यों किया नौ मंदिर प्रवेश आंदोलन के जरिये आमबेड कर क्या हासिल करना चाहते थे दस जोती राव फुले और रामा स्वामी नायकर राष्ट्रिय आंदोलन की आलोचना क्यों करते थे क्या उनकी आलोचना से राष्ट्रिय संघर्ष में किसी तरह की मदद मिली यहां आठवा अध्याय समाप्त हुआ अभी आप सुन रहे थे हमारे अतीत भाग तीन ध्वनी पाठे पुस्तक का आठमा अध्याय शीर्शक्था, महिलाएं, जाती एवं सुधार वाचन स्वर, अजीत होरो, निर्मान सहयोग, शानु मुक्सीम, निर्मान, विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत